नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learning hub में। दोस्तों आज के इस सेशन में हम लोग बात करेंगे मनुष्य में होने वाले पाचन क्रिया के बारे में। पाचन क्रिया कैसे होती है, इस प्रोसेस को हम लोग अच्छी तरह से समझेंगे कि पाचन क्रिया स्टार्ट कहाँ से होती है और अंत कहाँ होता है। ठीक है, इस प्रक्रिया को हम लोग भली भांति समझेंगे और डेफिनेटली इस सेशन के बाद आप जो है मनुष्य के पाचन क्रिया से संबंधित जितने तरह के सवाल आते हैं आजकल के एग्जाम में, वन डे एग्जाम में, वो सारे सवालों को आप देने में समर्थ होंगे। तो आइए देखते हैं मनुष्य के पाचन क्रिया के बारे में। मनुष्य की जो पाचन क्रिया है बेसिकली दो पार्ट में डिवाइडेड होती है। पहली पार्ट होती है भौतिक क्रिया, जिसे हम लोग मैकेनिकल भी बोल सकते हैं, मैकेनिकल क्रिया, और दूसरी प्रक्रिया होती है रासायनिक प्रक्रिया। जब हम चबाते हैं उसको हम लोग मैकेनिकल प्रोसेस कहते हैं, यांत्रिक क्रिया। और जब वो भोजन हम लोग निगलने के बाद जो प्रक्रिया होती है उसे पाचन की, वो एक केमिकल प्रक्रिया होती है, रासायनिक प्रक्रिया होती है। तो बेसिकली ये दो पार्ट में डिवाइडेड होता है मनुष्य की पाचन क्रिया। सबसे पहले जो पाचन क्रिया स्टार्ट होती है मुंह से स्टार्ट होती है। मुंह में जब हम खाना लेते हैं और उसे चबाना स्टार्ट करते हैं तो उसी समय उस खाने में, उस खाद्य पदार्थ में हमारे मुंह से स्रावित जो रस है वो रस मिलना स्टार्ट होता है। तो मुख में जो लार है, एक्चुअली लार रस बोले तो जो पाचन का जो प्रारंभ होता है मुख गुहा से ही माना जाता है। और मुख से जो लार निकलता है वो लार जो है खाने में मिल जाता है। ठीक है, और ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात होती है कि हम तो ये तो समझ लेते हैं कि जब हम चबाते हैं कोई भी चीज़ तो उसमें लार जो निकलता है वो खाने में मिलता है, लेकिन क्वेश्चन ये बनता है कि जो मुख में कौन सी एंजाइम्स पाए जाते हैं, तो ये इम्पॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम उन सब चीज़ों पे ध्यान देंगे जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले देखिए, मैंने कलर करके रखा है कि जब हम खाने को चबाते हैं तो उससे लार जो निकलता है वो लार खाने में मिलता है, और उस लार में क्या मिलता है, मुख्य रूप से मुख में जो पाया जाने वाला लार है वो दो तरह का होता है। एक टाइलिन पाया जाता है जो यहाँ लिखा हुआ, दूसरा होता है लाइसोजाइम। ठीक है, दूसरा ये लिखा हुआ लाइसोजाइम। ये दो मुख्य रूप से दो होते हैं। अब इस टाइलिन का काम क्या होता है ये हम समझते हैं पहले, तब तो एग्जाम में हम क्वेश्चन बना पाएंगे। तो ये टाइलिन जो है मुख में पाए जाने वाले ला, जो लार है उसमें होता है टाइलिन। इस टाइलिन का जॉब है या काम है, इसको टाइलिन को एमाइलेज भी कहते हैं। इस टाइलिन का काम है स्टार्च यानी मंड को माल्टोज शर्करा में परिवर्तित करना, इस टाइलिन का काम है। उसके बाद ये माल्टोज शर्करा को माल्टोज शर्करा को, इस मल्टोज शर्करा को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है माल्टेस एंजाइम नाम का एंजाइम। तो दो दो चीज हमने देख लिया, लार में उपस्थित टाइलिन जो है वो स्टार्च को मल्टोज में कन्वर्ट करता है। उसके बाद ये मल्टोज जो है उस मल्टोज को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है माल्टेस नाम का एंजाइम। तो फिलहाल हमने ये दो चीज़ समझा, आपको ज़्यादा दिमाग में बल देने की ज़रूरत नहीं है, आराम से आप लेक्चर सुनिए अंत तक, डेफिनेटली आपको पूरी तरह से आपको ये समझ में आ जाएगा जब आप सेट लगाएंगे तो, ठीक है। तो ये हमने देख लिया टाइलिन के बारे में। अब देखो मुंह में क्या होता है, जब हम लोग कुछ खाते हैं तो ऐसा भी तो हो सकता है कि उस खाने के साथ में कुछ छोटे सूक्ष्म जीव जीवाणु उपस्थित हो, तो उसको मारने का काम करता है ये अपना लाइसोजाइम। ये लाइसोजाइम जो है लार में उपस्थित लाइसोजाइम व थायोसाइनेट आयन जो है भोजन के साथ आए हुए सूक्ष्म जीवों और जीवाणुओं को नष्ट कर देता है। तो ये काम खत्म होता है मुख का, यानी मुख से जुड़ा हुआ जितना प्रोसेस होता है वो हमने मुख में होने वाली पाचन से जुड़े हुए प्रोसेस को समझ लिया। इसमें कोई भी बड़ी बात नहीं समझा हमने, सिंपल समझा कि मुख में जो लार उपस्थित होता है उसमें मुख्य रूप से दो तरह के एंजाइम्स पाए जाते हैं। पहला टाइलिन है, टाइलिन का काम है स्टार्च को मल्टोज में कन्वर्ट करना और मल्टोज को फिर माल्टेस नाम का एंजाइम ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देता है। दूसरा एंजाइम है लाइसोजाइम। ये लाइसोजाइम जो क्या करता है, भोजन के साथ आए हुए सूक्ष्म जीवों को और जीवाणुओं को नष्ट कर देता है। तो मुख का काम खत्म। अब जो है मुख से हम जब निकलते हैं खाना तो वो खाना आमाशय में आता है, ठीक है, पेट में, स्टमक में आता है। स्टमक में क्या होता है कि स्टमक में भी जठर ग्रंथि होती है, उस जठर ग्रंथि से जठर रस निकलता है और उस जठर रस में ये चार प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं जो आप देख रहे हैं। ये जो चार प्रकार के एंजाइम आपको दिख रहा, जठर रस देखो पेट में आया, मुख से स्टार्ट हुआ, मुख से वो ग्रास नली होते हुए आमाशय में आया। आमाशय में जठर ग्रंथियां होती है, गैस्ट्रिक ग्लैंड्स बोलते हैं जिसे। इस गैस्ट्रिक ग्लैंड से जठर रस का निर्माण होता है। इस जठर रस में चार प्रकार के ये एंजाइम पाए जाते हैं, H C L, pepsin, rennin और म्यूसिन। इन चारों को हम लोग एक एक करके समझेंगे कि इन चारों का काम क्या है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एच सी एल का, ठीक है, एच सी एल के। हम्म आमाशय में जो, आमाशय में भोजन के पहुंचने के साथ ही आ, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं एच सी एल।
तो चलिए डिस्कस करते हैं एचसीएल का काम क्या है। भोजन को अम्लीय बनाता है तथा साथ ही साथ हानिकारक जीवाणुओं को भी नष्ट करता है। एचसीएल का ये काम है। पेप्सिन क्या करता है? पेप्सिन जो है प्रोटीन को ये पेप्टोन में कन्वर्ट कर देता है, लेकिन इस बीच में सबसे पहले वो प्रोटियोजेस में कन्वर्ट करता है, उसके बाद ये पेप्टोन में कन्वर्ट करता है। ठीक है, ये समझ में आ गया। तीसरा जो है अपना रेनिन है। ये रेनिन क्या करता है? दूध में उपस्थित जो केसिन होता है, इस केसिन को दूध में उपस्थित प्रोटीन केसिन, ये प्रोटीन जो है ये केसिन है, प्रोटीन का ये जो होता है ना प्रोटीन है ये केसिन, तो इस केसिन को क्या करता है, ये कैल्शियम पैराकेसिनेट में बदल देता है। ठीक है, जिससे क्या होता है, दूध दही में परिवर्तित होता है, हो जाता है। तो ये तीन समझा हमने काम, एचसीएल का काम समझा, पेप्सिन का समझा, रेनिन का समझा। कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है, काफ़ी इजी है, कुछ भी नहीं है। बस वैसे अभी आप पढ़ रहे होंगे तो आपको लग रहा होगा इतने सारे एंजाइम्स है, किसका क्या काम है, याद रहेगा कि नहीं रहेगा, ऐसा कुछ नहीं है। दो चार बार आप पढ़िए इसको बढ़िया से, आपको सारा एंजाइम्स याद हो जाएगा, लेकिन ध्यान से आपको पढ़ना होगा। ठीक है, अगला है म्यूसिन। म्यूसिन क्या करता है? म्यूसिन जठर रस के प्रभाव को कम कर देता है। अमाशय में इसके पश्चात भोजन जो है कायम कहलाता है। अब देखो अमाशय में अभी हमने बात किया कि अमाशय में इतने तरह के रस मिल जाते हैं, pepsin, renin, H C L, mucin, ये सब मिलने के बाद जो भोजन है आप कायम कहलाने लगता है। ये कायम उसके बाद क्या होता है, अमाशय से कायम जो है ग्रहणी में पहुंच जाता है। ग्रहणी क्या है? अब ये बोलो यार अमाशय तो समझ में आया कि अमाशय क्या होता है, अब ये ग्रहणी में कहाँ से पहुंचता है कायम? तो ग्रहणी कुछ नहीं है, ये छोटी आंत है। छोटी आंत तीन भागों में विभक्त होता है, उसका पहला भाग है ग्रहणी, यानी इसको अगर ग्रहणी ना कह के आप अमाशय बोलिए, छोटी सॉरी छोटी आंत बोलिए तो कोई दिक्कत नहीं है मुझे। ठीक है, तो अब हम छोटी आंत में हम भोजन का पाचन समझेंगे। अभी हमने मुंह में समझा, मुख में, मुख के बाद हमने समझा अमाशय में। अमाशय में पेप्सिन, रेनिन, एचसीएल, म्यूसिन के बारे में समझा। ये सब मिलने के, ये सब ही जो रस है, एंजाइम्स है, भोजन में मिलते हैं और भोजन के साथ में एक पर्टिकुलर काम करते हैं। उसके बाद भोजन क्या कहलाने लगता है, कायम। कायम जो है ग्रहणी में आ जाता है। ग्रहणी यानी अमास छोटी आंत का एक हिस्सा होता है, भाग होता है। अब इसको हम लोग छोटी आंत में क्या क्या होता है ये समझते हैं। तो ग्रहणी यानी छोटी आंत के एक भाग में आते ही इसमें तीन पाचक रस, पीतरस, अग्नाशय रस तथा आंत्र रस मिल जाते हैं। इन तीनों रसों के बारे में हम लोग समझेंगे, पीतरस के बारे में, अग्नाशय रस के बारे में और आंत्र रस के बारे में। चिंता करने की कोई बात नहीं है।
सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे पित्तरस के बारे में, ठीक है। पित्तरस, पित्तरस जो है यकृत द्वारा स्रावित होता है, जो पित्ताशय में संचित होता है। ये अगर क्वेश्चन पूछा जाए आपसे कि पित्तरस जो है कहाँ स्रावित होता है, then you have to answer यकृत, लीवर। और स्टोर कहाँ होता है, संचित कहाँ रहता है, पित्ताशय में, गैल, गैल ब्लैडर में, ठीक है, गॉल ब्लैडर बोलिए, गॉल ब्लैडर। पित्तरस में एंजाइम नहीं पाए जाते हैं, फिर भी इसके द्वारा वसा का पाचन होता है, जिसे इमल्सीकरण कहा जाता है। ये टर्मिनोलॉजी याद रखिएगा, कभी-कभी क्वेश्चन बन जाते हैं इन सब चीजों से, ठीक है। तो ये हो गया, हमने समझ लिया बाइल जूस के बारे में, पित्तरस के बारे में कि पित्तरस का क्या काम है, इमल्सीकरण का जो हमने प्रोसेस समझ लिया। उसके बाद हम लोग समझेंगे अमाशय, अग्नाशय रस, पैंक्रिएटिक जूस के बारे में। पैंक्रिएटिक जूस, इसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन आदि सभी के पाचन के लिए पाचक एंजाइम उपस्थित होते हैं, अतः इसे पूर्ण पाचक रस कहा जाता है। पूर्ण पाचक रस क्यों कहा जाता है? क्योंकि कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन ये तीनों के पाचन के लिए पाचक एंजाइम पैंक्रिएटिक जूस में उपलब्ध है। तो जब ये कार्बोहाइड्रेट को पचा ले रहा है, वसा को पचा ले रहा है, प्रोटीन को पचा ले रहा है, तो ऑब्वियसली ये पूर्ण पाचक रस कहलाने के काबिल है। इसमें क्या-क्या होता है? Amylase, trypsin, chymotrypsin, carboxypeptidase, lipase आदि एंजाइम पाए जाते हैं। इतने तरह के एंजाइम पाए जाते हैं अग्नाशय रस में, ठीक है। तो अब हमें, हमें क्या अब देखना है, तीसरा क्या है, आंत्र रस, इंटे, इंटेस्टिनल जूस। इन, जब ये इंटेस्टिनल जूस क्या क्या होता है वो हम लोग देखते हैं एक बार। तो ये हम लोग अब देखते हैं आंत्र रस के बारे में, इंटेस्टिनल जूस के बारे में। यह हल्के पीले रंग का क्षारीय द्रव होता है जो आंत्र ग्रंथियों, आंत्र ग्रंथियों क्रिप्टन ऑफ, क्या लिखा हुआ है इसको देखते हैं थोड़ा इधर स्लाइड करके, क्रिप्टन ऑफ लीबर कुहन द्वारा स्रावित होता है। ये सब आपको ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। मनुष्य में लगभग दो से तीन लीटर आंत्र रस प्रतिदिन स्रावित होता है। आंत्र रस में निम्नलिखित एंजाइम पाए जाते हैं, कौन-कौन से?
माल्टेज, माल्टेज का काम क्या है? माल्टोज को ग्लूकोज में बदलना। वही जो हमने मुख, जब हमने मुख गुहा में जो समझा था वही चीज़ यहाँ पे भी है। सुक्रोज, सुक्रोज क्या करता है? सुक्रोज चीनी को ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज में बदलता है। लैक्टेज क्या करता है? लैक्टे, लैक्टेज जो है लैक्टोज को ग्लूकोज तथा ग्लैक्टोज में बदलता है। इरेप्सिन करता है डाई तथा ट्राईपेप्टाइड यानी प्रोटीन के अवयव है ये सब को अमीनो अम्ल में तोड़ देता है। इस प्रकार जो है आंत में संपूर्ण भोजन का पाचन हो जाता है। बेसिकली मैंने बोला था कि जो भोजन की पाचन की क्रिया है मुख गुहा से स्टार्ट होकर यानी मुख से स्टार्ट होकर के छोटी आंत में खत्म हो जाता है। जो भोजन है पूर्णतः छोटी आंत में आकर पाचन हो जाता है। इसके बाद क्या होता है, अवशोषण की प्रक्रिया हो जाती है। छोटी आंत तक भोजन का पूर्ण पाचन हो जाता है, यानी भोज्य पदार्थ यहाँ इस रूप में परिवर्तित हो जाता है कि आहार नाल की दीवार इसे अवशोषित कर सके। ठीक है, अब देखो क्या होता है, जब खाना अब पा, पा, पच जाने के बाद क्या होता है, बोलते हैं ना खून बनना। तो ख, जब खाना पच जाता है तो बेसिकली एक थोड़ा सा टेक्निकल चीज़ है कि छोटी आंत में स्थित एक होता है रसांकुर, रसांकुर होता है। रसांकुर की कोशिकाएं जो है अवशोषित योग्य तरल कायम को अवशोषित करने के पश्चात रुधिर एवं लसिका में पहुंचा देती है। इस प्रकार बचे हुए कायम को, जो हमने बोला ना कि जब वो अमाशय से जितने तरह के रस निकलते हैं अगर वो मिल जाने के बाद कायम कहलाता है, तो जब रुधिर और लसिका में पहुंचा देती है और बच, जो पचा हुआ कायम है वो ग्लूकोज और अमीनो अम्ल रुधिर कोशिकाओं में अवशोषित होकर रुधिर में मिश्रित हो जाता है। जो और जो अनडाइजेस्टेड है वो बड़ी आंत में चला जाता है और बड़ी आंत में जाने के बाद वहाँ से वो एग्जिट, वो हम लोग उसको त्याग देते हैं, मल त्याग देते हैं। तो ये बेसिकली जो है आपको जो पूरा फोकस आपको है वो मुख से स्टार्ट होने के बाद छोटी आंत तक के प्रोसेस को समझना, उसके बाद अवशोषण की प्रक्रिया में जो आपको ज़्यादा उसमें ध्यान लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये पूरा एंड होता है आपका आ, मानव में पाचन क्रिया। ये एक इमेज आपके लिए रखा हूँ, बस चाहे तो आप इस इमेज को देख सकते हैं। मनुष्य में पाचन क्रिया वही ये मुख से स्टार्ट होता है, ग्रास नली होते हुए अमाशय में आता है। ये वाला अमाशय, अमाशय में इसमें पित्त रस, अग्नाशय रस, ये सब रस मिल जाते हैं। उसके बाद इस रस के बाद ये छोटी आंत में जाता है। छोटी आंत के बाद जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो बड़ी आंत में जाने के बाद बड़ी आंत से ये निकल जाता है। ठीक है, तो ये बेसिकली था आज का मनुष्य का पाचन क्रिया, डाइजेस्टिव सिस्टम। होपफुली आपको, होपफुली जितना आपको समझ में आना था वो समझ में आ गया होगा, जितना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से है।
तो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे चैनल को और शेयर कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, thanks for watching.